सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मंगलवार को कुत्ता काटने से परेशान मरीजों के लिए वैक्सीन उपलब्ध न होने से क्षेत्र के लोगों को भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र महमूदाबाद में मंगलवार को सुबह कुत्ता काटे मरीजों को वैक्सीन लगाई जाती है, किंतु बीते करीब दो सप्ताह से वैक्सीन न होने से परेशान मरीज चक्कर काटने को विवश हैं। दो फरवरी मंगलवार की सुबह क्षेत्र भर के दर्जनों कुत्ता काटे मरीज वैक्सीन लगवाने पहुंचे, किंतु अस्पताल में वैक्सीन न होने से काफी निराश हुए। रामपुर कला थाना क्षेत्र के लालापुर गांव से छह वर्षीय बेटी रूबी को 21 जनवरी को कुत्ते ने काट लिया था। अपनी बेटी को वैक्सीन इंजेक्शन लगवाने आए महेश ने बताया कि वह पंद्रह बार आ चुके हैं, किंतु वैक्सीन नहीं लग पा रही है। पलिया गांव निवासी 10 वर्षीय विपिन कुमार, बीबीपुर निवासी 55 वर्षीय मिथिलेश पांडे को कुत्ते ने 18 जनवरी को काट लिया था। इन्हें पहला टीका 19 जनवरी को तो लग गया था, इसके बाद टीका न होने से लगातार तीन बार वापस हो चुके हैं। इसी प्रकार हिमालय की जमा पैर के दुर्गेश, वैसापुर के सदरपुर के श्री कृष्ण यादव, शहरी गांव निवासी रामसागर पैगंबरपुर बांसवाड़ा के रफीउद्दीन, बाकरपुर के सगीर खान, पहाड़पुर के गंगाराम सहित दर्जनों लोग कुत्ता काटे जाने से परेशान होकर वैक्सीन लगवाने के लिए अस्पताल के चक्कर लगाने को विवश हैं। इस संबंध में सीएचसी अधीक्षक डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव ने बताया कि पिछली बार जसवाल मिले थे, जिन्हें 26 जनवरी को 50 लोगों को लगवा दिया गया था। वैक्सीन जिले पर भी नहीं है, उपलब्ध होते ही लगा दी जाएगी। Desk report, Awadh news.
हाँ, क्या परेशानी बताइए?
परेशानी उन्नीस तारीख टीका लगा था अठारह तारीख को जो है कुत्ता काटिस। उन्नीस बाद जो है बाईस लगना रहा छब्बीस लगना रहा है। बराबर दौड़ रहे हैं दवाई नहीं दवाई नहीं बस यही ज़िम्मेदारी इन लोगों की है। अब आज लिखकर लगाए हैं कि मेरे पास दवा नहीं इसके पहले लिखकर उन्होंने नहीं लगाया। ये पचास तारीख ये करें छब्बीस जनवरी पचास को लगा है टीका। अगर पचास को टीका लगाया है तो इनका रजिस्टर बताएगा किन किन को लोगों को लगा है हैं? ये अपना रजिस्टर हम दिखाएँ सबको कि पचास लोग लगा है।